आज हम बनाने वाले हैं कच्चे आलू दही का नाश्ता। इस नाश्ते को बनाने के लिए आपको आलू उबालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ना ही इसके लिए मसाले की ज़रूरत पड़ेगी। ये बहुत ही कम चीज़ों में आसानी से बनकर तैयार हो जाता है। बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता है और बनाना भी आसान है। इस नाश्ते को आप कभी भी घर पर बना सकते हैं।
नमस्कार, आप सभी के मेरे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
नाश्ता बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो कच्चा आलू, इसका छिलका साफ करके लिया है। आलू को हमने पानी में भिगो कर रखा है जिससे ये काले न हो। सबसे पहले हम आलू को कद्दूकस करेंगे। तो यहाँ पर हमने एक बर्तन में थोड़ा सा पानी लिया है। इसी पानी में हम आलू को कद्दूकस करेंगे क्योंकि कच्चे आलू जल्दी से काले हो जाते हैं, इसलिए इसको हम पानी में कद्दूकस करेंगे। दोनों आलू को हम इस तरह से बारीक कद्दूकस कर लेते हैं। वैसे तो आप चाहें इस नाश्ते को बनाने के लिए कच्चे आलू को मिक्सी जार में पीस सकते हैं या फिर इस तरह से आलू कद्दूकस करके नाश्ता बना सकते हैं। आलू को हमने कद्दूकस कर लिया है। अब इसे दो तीन पानी साफ करेंगे जिससे जो आलू में स्टार्च है वो निकल जाए। आलू को धोकर हमने पानी निचोड़ लिया है, इसमें पानी नहीं है। अब हम एक बड़ा बर्तन लेंगे, इसमें डालेंगे एक कप सूजी। सूजी आप मोटा बारीक कोई भी ले सकते हैं। इसके बाद इसमें हम आधा कप ताज़ा दही डालेंगे। ये ताज़े दही हैं, खट्टे बिल्कुल नहीं हैं। अब दही सूजी को हम अच्छे से मिलाएंगे। इसमें हम पानी नहीं डालेंगे, केवल दही सूजी को अच्छे से मिला लेते हैं। दही सूजी हमने अच्छे से मिला लिया है। अब इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच कूटी हुई लाल मिर्च। तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। आधी छोटी चम्मच जीरा डालेंगे। इससे नाश्ते में बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। इसके बाद एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। थोड़ा से कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और जो हमने आलू कद्दूकस किया था इसको भी डालेंगे। अब सारे चीज़ों को हम हाथ से मिलाएंगे। तो इसमें से चम्मच निकाल लेते हैं। हम इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे क्योंकि हमने जो सब्जी डाला था वो पानी छोड़ेंगे, तो इस वजह से इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। आप देख सकते हैं जैसे जैसे इसको मिला रहे हैं तो मिश्रण धीरे धीरे गीला हो रहा है क्योंकि इसमें जो आलू है वो पानी छोड़ रहा है। तो ध्यान रहे इसमें पानी बिल्कुल न डालें। सारे चीज़ों को मिलाकर मिश्रण हमने तैयार कर लिया है, लेकिन अभी ये पूरी तरह सेट नहीं है। अब इसे हम पाँच मिनट के लिए ढक कर रखेंगे। तब तक हम कढ़ाई में पानी रख देते हैं गर्म होने के लिए। तो गैस पर हमने कढ़ाई रख दिया है, इसमें लगभग एक लीटर पानी डालेंगे। इसके बाद इसमें हम एक स्टैंड को डालेंगे। आप चाहें तो स्टैंड की जगह कटोरी भी लगा सकते हैं। अब कढ़ाई ढक कर पानी छोड़ देते हैं गर्म होने के लिए।
लगभग पाँच मिनट के बाद ढक्कन हटाकर मिश्रण को देख लेते हैं। आप देख सकते हैं मिश्रण सेट हो चुका है, इसमें सूजी फूल गया है। अब इसमें हम एक pouch Eno डालेंगे, इससे नाश्ता फूला फूला स्पंजी बनेगा। आप चाहें तो इसकी जगह खाने वाला सोडा डाल सकते हैं। अब Eno को हम अच्छे से मिला लेते हैं। Eno डालने के बाद भी इसमें हम पानी नहीं डालेंगे, बिना पानी के Eno को मिला लेते हैं। सारे चीज़ों को मिलाकर मिश्रण पूरी तरह से तैयार कर लिया है। अब नाश्ते के लिए मिश्रण तैयार है। यहाँ पर हमने एक जाली वाला प्लेट लिया है, इसमें हमने पहले से तेल लगा दिया है। नाश्ते को इसी में बनाकर रखेंगे। थोड़े से हम हाथ में तेल लगाएंगे और थोड़ा-थोड़ा हाथ में मिश्रण लेकर नाश्ता बना लेते हैं। इसी तरह से पूरे नाश्ते को हम गोले आकार में बनाएंगे। आप चाहें तो इसे लंबे आकार या फिर टिक्की के आकार में बना सकते हैं। ध्यान रहे, अगर आप इस तरह का नाश्ता बना रहे हैं तो बैटर गीला न करें, केवल सूजी दही अच्छे से मिलाएं, उसमें पानी न डालें और आलू कद्दूकस करने के बाद पानी को अच्छे से निचोड़ कर निकाल दें, क्योंकि नमक डालने पर आलू तभी पर पानी छोड़ेगा। सारे नाश्ते को हमने बना लिया है। अब इसे हम पकाएंगे। यहाँ पर पानी अच्छे से उबल रहा है, तो अब नाश्ते वाला प्लेट उठाकर हम कढ़ाई में रखेंगे। अब कढ़ाई के ऊपर हम ढक्कन लगाएंगे और नाश्ते को पाँच से छः मिनट तक मीडियम आंच पर पकाएंगे। लगभग छः मिनट के बाद ढक्कन हटाकर हम देख लेते हैं। आप देख सकते हैं नाश्ता छः मिनट बाद फूल गया है, चम्मच साफ निकला है, यानी कि पक चुका है। तो प्लेट निकाल कर हम बाहर रख देते हैं ठंडा होने के लिए। ठंडा होने के बाद सारे नाश्ते को हम प्लेट से निकालेंगे, क्योंकि ये काफ़ी गर्म है तो रख देते हैं ठंडा होने के लिए। अब ये नाश्ता ठंडा हो चुका है तो पूरे नाश्ते को हम प्लेट से निकाल लेते हैं। बहुत ही बढ़िया मुलायम नाश्ता बना है, इसको हम तोड़कर दिखाते हैं। तोड़ने के बाद आप देख सकते हैं अंदर से कितने फूले फूले बने हैं। वैसे तो इस नाश्ते को हम अभी फ्राई करेंगे, लेकिन अगर आप बिना तेल वाला खाना चाहते हैं तो इसे आप ऐसे ही चटनी के साथ खा सकते हैं। अब इसे हम तेल में तलेंगे। नाश्ते को तलने के लिए तेल हमने अच्छे से गर्म कर लिया है। अब गैस को हम मीडियम में करेंगे और एक एक करके पूरे नाश्ते को हम तेल में डाल देते हैं। एक बार में पूरे नाश्ते को हम पैन में डालकर फ्राई कर लेते हैं। इसको बार-बार पलटने की ज़रूरत नहीं है। एक तरफ से फ्राई हो जाए तो इसे दूसरी तरफ पलट दें। अब एक तरफ से सुनहरे रंग में फ्राई हो चुका है तो अब इसको हम धीरे-धीरे पलट देते हैं। इसको फ्राई करने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है, बस तीन से चार मिनट में पूरी तरह से फ्राई हो जाते हैं। इसको तलने के लिए पहले तेल अच्छे से गर्म करें, फिर मीडियम आंच पर इसे फ्राई करें। अब ये दोनों तरफ से फ्राई हो चुके हैं तो पूरे नाश्ते को हम निकाल लेते हैं।
पूरे नाश्ते को हमने फ्राई करके निकाल लिया है। अब गैस को बंद करेंगे। ये ऊपर से बहुत crispy, अंदर से मुलायम बने हैं। फ्राई करने के बाद यह नाश्ता और टेस्टी बन गया है और दिखने में भी बढ़िया लग रहा है। तो आप इसे चाहें तो भाप में पकाने के बाद खाएं या फिर इस तरह से फ्राई करके खाएं, दोनों खाने में अच्छे लगते हैं। इसे आप हरी चटनी या फिर टोमेटो केचप के साथ खाएं, बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। या कच्चे आलू दही का नाश्ता आप कभी भी घर में बना सकते हैं, क्योंकि आलू तो लगभग हर घर में हमेशा रहता है। तो आप इस नाश्ते को झटपट से कभी भी घर में बना सकते हैं।